स्टूडेंट्स, हम बात कर रहे थे Introduction to Computer के ऊपर और हमने देखा जी Computer जो है बेसिकली एक ऐसा डिवाइस है जो कि हमारे अरिथमेटिक्स से लेके डिफरेंट तरह के टास्क जो हम इससे परफॉर्म करते हैं, ठीक है। इसकी हमने देखा बेसिक टू कंपोनेंट्स के ऊपर ये रन होता है। एक तो है हार्डवेयर जो कि आपके टचेबल जो प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है, और सॉफ्टवेयर जो है वो अनटचेबल है या जिसको आप जस्ट आप टच नहीं कर सकते, ठीक है। अब अगर आप देखें हार्डवेयर के ऊपर हमने बात की जिसके अंदर हमने सीपीयू, मॉनिटर, प्रिंटर, स्कैनर, बहुत सारे डिवाइसेस को डिस्कस किया। दो के और भी बहुत सारे डिवाइसेस हैं, ठीक है, हमारे पास, लेकिन आ, अभी हम सॉफ्टवेयर के ऊपर बात करेंगे। उससे पहले दो इंपॉर्टेंट जो अभी लेटेस्ट हमारे पास यूनिवर्सल यूएसबी जिसको हम बोलते हैं, यूनिवर्सल सब्सक्राइबर बस, ठीक है, बेसिकली इसका एब्रीविएशन है, ठीक है, यूएसबी, या इसको आप फ्लैश ड्राइव भी बोलते हैं, ठीक है। ये भी एक बेसिकली स्टोरेज डिवाइस ही है, फ्लैश ड्राइव, ठीक है, फ्लैश ड्राइव ये एक स्टोरेज डिवाइसेस है, डिवाइस है जिसके थ्रू आप जो है ये भी आप अभी आपको 16 या 60 64 गिग तक भी ये हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है, शायद इससे भी ज़्यादा हो गया, I don't know, ठीक है, गीगाबाइट्स बेसिकली इसका जो मैं एब्रीविएशन है गीगाबाइट्स, ठीक है। अब हम सॉफ्टवेयर वाली साइड पे आते हैं। What is software? अब देखें आपके पास जो आपने हार्डवेयर जितने भी डिवाइसेस बनाए हैं, ऑफ कोर्स इनको रन करने के लिए, इनको इंटीग्रेट करने के लिए, यानी इन सबको इकट्ठा करने के लिए, ठीक है, डेफिनेटली आप, मैं आपको इस तरह से समझा सकता हूँ कि फर्ज करें ये आपके पास सीपीयू है, ठीक है, फिर ये आपके पास मॉनिटर है, ठीक है, मॉनिटर है, फिर डेफिनेटली आपके पास एक प्रिंटर होगा, ठीक है, लाइक समहाउ आपके पास एक प्रिंटर भी है, ठीक है, और इसी तरह से और बहुत सारे डिवाइसेस हैं। इन सबको कनेक्ट करने के लिए, इन सबको जब आप कनेक्ट करते हैं थ्रू वायर्स, ठीक है, लेट सपोज आप इनको थ्रू वायर्स हम जब कनेक्ट कर रहे हैं तो हमें जो है इनको, इनको रन करने के लिए हमें कुछ सेट ऑफ प्रोसीजर्स डिफाइन करने पड़ेंगे, सेट ऑफ प्रोसीजर्स, या जिसको आप यूं समझ सकते हैं कि इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस कह लें या सेट ऑफ प्रोसीजर्स कह लें, सेट ऑफ, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। अब इन ये तमाम जो इंस्ट्रक्शन जो है वो in the form of, in the form of document, ये इनको हम जो है वो राइट uh, करते हैं, और ये जो आपकी जो मशीन्स हैं, जो आपका हार्डवेयर है, वो इनको रीड करने की सलाहियत रखता है, यानी इन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को रीड करने की सलाहियत रखता है, सेट ऑफ प्रोसीजर्स को रीड करने की सलाहियत रखता है, और उनको रीड करके ये जो है वो आपस में तमाम इसके तमाम जो ऑपरेशंस हैं उनको इंटीग्रेट करता है और मुख्तलिफ जो है वो काम सर अंजाम देता है। अब सबसे पहला जो बेसिक अगर आप देखें जो आपके पूरे सीपीयू को रन करता है, जिसको तमाम जो चीज़ें हैं उनको इंटीग्रेट करता है, ठीक है, ये हमारा हमें चाहिए होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम, अब what do you mean by operating system?
ऑपरेटिंग सिस्टम एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसके तहत आपका सीपीयू जो है वो इनपुट्स लेता है और उसके उसके नतीजे में हमें आउटपुट्स देगा, ठीक है। अब डेफिनेटली उसके लिए इंटरनल जो प्रोसेसिंग है उस प्रोसेसिंग को रन करने के लिए हमें एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिफाइन करना पड़ता है और वो ऑपरेटिंग सिस्टम आप जानते हैं कि अगर आप यूं देखें, आप यूं कहें तो 1985 में जब आपकी विंडोज़ 101 आई थी, विंडोज़ 101, विंडोज़ 1.01, ठीक है, ये शायद हमारी पैदाइश से भी पहले की बात मैं कर रहा हूँ, ठीक है, विंडोज विंडोज़ 101 आई थी। उसके बाद आप अगर आप देखें तो विंडोज़ के लेटेस्ट मॉडल अभी मतलब विंडोज़ की लेटेस्ट जो है वो वर्जन आपके पास आए हैं, ठीक है। इसलिए हमने बात की थी जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं या सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन या सेट ऑफ प्रोसीजर जो होते हैं वो अडाप्टेबल होते हैं या फ्लेक्सिबल होते हैं, उनको आप अपग्रेड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपके बहुत सारे वर्जन इसके आए, तो फिर अगर मैं उन वर्जन की बात करूं जो वेल नोन है तो विंडोज़ 98 है आपके पास, ठीक है, ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसके थ्रू आपका जो Computer है वो रन होने के काबिल होता है, यानी इस्तेमाल के काबिल बनता है, ठीक है। विंडोज़ 98 है, 2000 है, विंडोज़ एक्सपी हमारे पास आ गई, ठीक है, विंडोज़ विस्टा हमारे पास आ गई। उसके बाद अगर आप देखें तो विंडोज़ 7 एंड विंडो 8 और अभी विंडोज़ 8.1 जो लेटेस्ट वर्जन विंडोज़ का है। अब ये एक टाइप है माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम। इसी तरह से अगर आप देखें तो हमारे पास जो है वो लिनक्स है, ठीक है, लिनक्स भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है हमारे पास, ठीक है। इसी तरह से अगर आप जो है वो मैक मैक मैकिनटॉश ऑपरेटिंग सिस्टम देख सकते हैं, ठीक है, मैकिनटॉश ऑपरेटिंग सिस्टम है हमारे पास, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास जो है अगर मोबाइल के अंदर आ जाओ तो आपके पास आईफोन है, ठीक है, आईफोन है, आईफोन ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ, ठीक है, एंड्रॉयड सिस्टम है। अब ये तमाम वो सिस्टम्स हैं, ये जो है सॉफ्टवेयर हैं जो कि आपके उस हार्डवेयर को जो है वो इस्तेमाल के काबिल बनाते हैं, यानी उसको इंस्ट्रक्शंस देते हैं, वो उन इंस्ट्रक्शंस को रीड करता है जिसकी बेसिस के ऊपर आप अपने अपने जिसकी बेसिस के ऊपर वो इनपुट्स और आउटपुट्स को प्रोसेस करता है, ठीक है। अब देखिए ये तो हमारे पास सॉफ्टवेयर हो गया। अब डेफिनेटली ये जब आपने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर दिया तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत सारे फर्दर एप्लीकेशंस एप्लीकेशंस को एप्लीकेशन को रन करने की सलाहियत भी रखता है। जैसे अगर आप देखें तो अगर आपने ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज़ अगर आपने इंस्टॉल किया तो उसके अंदर आप एम एस ऑफिस भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ठीक है, जो कि आपके ऑफिसेस के अंदर जिससे आप बहुत ज़्यादा काम लेते हैं। फॉर एग्जांपल आप अगर एम एस ऑफिस में देखें तो एम एस वर्ड है, एम एस एक्सेल है, एम एस पावर पॉइंट है, ठीक है, तो जिसके थ्रू आप जो है वो you know reports या डॉक्यूमेंटेशन या लेटर्स, ये तमाम जो है वो टास्क सर अंजाम दे सकते हो, ठीक है। रिपोर्ट्स है, डॉक्यूमेंट्स हैं, रिपोर्ट्स, डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, और इसी तरह से जो है वो लेटर्स हैं, इस तरह से जो है वो आप उनको टाइप कर सकते हो, उनको एडिट कर सकते हो, ठीक है, उनको आप प्रिंटर के थ्रू आप उनको प्रिंट करके हार्ड फॉर्म में लेके आ सकते हो, ठीक है, उनकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो। तो ये बेसिकली आपके पास जो है वो एक एक एप्लीकेशन है जो कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम उसको चलाने की सलाहियत रखता है, ठीक है। ये भी बेसिकली सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस ही हैं, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस ही हैं जो कि एडिशनल इंस्ट्रक्शन है जो कि ऑपरेटिंग सिस्टम उसको रन करता है, ठीक है। इसी तरह से अगर आप Computer का यूज देख लें तो Computer का यूज आपको जो है वो हॉस्पिटल यानी एजुकेशन से लेके एजुकेशन एजुकेशन से लेके हॉस्पिटल हॉस्पिटल हॉस्पिटल्स के अंदर, ठीक है, आर्किटेक्चर के अंदर, आर्की आर्की सॉरी मैं यहाँ पे स्पेल करेक्ट कर दूं, आर्किटेक्चर आर्किटेक्चर के अंदर, आर्किटेक्चर्स एंड दुनिया की हर फील्ड के अंदर अगर आप देखें तो Computer जो है वो उसको अपनी Computer से जो है लाइफ आसान हो सकती है, ठीक है। इंटरनेट अगर आपने चलाना है तो डेफिनेटली आपको हार्डवेयर और सम एप्लीकेशन या ऑपरेटिंग सिस्टम रिक्वायर्ड होगा, ठीक है, और प्लस आपको इंटरनेट रिक्वायर्ड होगा, तो आप जो है दुनिया जहान की इंफॉर्मेशन वहां पे घर बैठ के दे सकते हैं। अब ये Computer ही की बदौलत आप जो मेरे वीडियोस देख रहे हैं, ये एजुकेशन में सबसे बड़ा इसका जो है वो रोल है। और इसी बेसिस के ऊपर यानी आईसीटी के आईसीटी को देखते हुए यानी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन और टेक्नोलॉजी को मद्देनजर रखते हुए हमारे माइंड में ये आइडिया आया और हमने देखा कि अगर Computer या टेक्नोलॉजी है वो दुनिया की ज़िंदगी की हर चीज़ के में आसानी पैदा कर सकती है या आसानी लेके आ, आ सकती है, तो हम एजुकेशन के अंदर क्यों ना इसको इंट्रोड्यूस कराएं और एजुकेशन आईसीटी के थ्रू एजुकेशन को या डिस्टेंस लर्निंग को जो है वो हम आ, जो है वो आ, जो है यानी डिस्टेंस लर्निंग जो है वो हम इसके थ्रू करें ताकि स्टूडेंट्स को इससे फ़ायदा हो, ठीक है। यानी ये वो वीडियोस हैं, यानी ये देखें इसके बेनिफिट्स क्या है। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो हमें ये बात समझ आती है कि आप ये वीडियोस अगर आप दस दफ़ा रिवाइंड करके देखना चाहें या दस दफ़ा पॉज करके दस दफ़ा पॉज करें या दस दफ़ा आप इस वीडियो को प्ले करें, ये कोई टीचर नहीं है जो जो सम टाइम you know अक्सर टीचर जो है वो टाइम ना होने की वजह से या आ, वैसे ही वो आपके आंसर बार बार आप क्वेश्चन पूछें तो वो इरिटेट होते हैं, तो Computer आपका इरिटेट नहीं होगा, या आप जितनी दफ़ा सुनना चाहें वीडियो सुन सकते हैं, आप इनको स्टोर कर सकते हैं वीडियोस को, ठीक है, in the form of notes, in the form of lectures. तो ये एजुकेशन की ही, ये Computer की ही की, की ही बदौलत ये पॉसिबल हुआ कि आज आप इतने दूर बैठे जो है वो मेरे वीडियोस देख रहे हैं, ठीक है, और उस पर अपना फीडबैक भी देंगे, तो डेफिनेटली ये तमाम चीज़ें Computer की ही बदौलत पॉसिबल हैं।